Minced का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Minced का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे मिन्स किया गया हो या जो मिन्स किया गया हो उसे एडजेक्टिव के रूप में हम Minced कह सकते हैं। इसके अलावा Minced जो है वो मिन्स का past tense और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि मिन्स की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Minced. और मिन्स का अर्थ होता है छोटे छोटे टुकड़े करना, कतरना, छोटा छोटा काटना, ठुमक कर चलना, मिचला कर बोलना, बारीक काटना या कीमा बनाना। तो कीमा बनाया गया हो या छोटे छोटे टुकड़ों में कोई चीज़ काटी गई हो तो उसको भी हम एडजेक्टिव के रूप में Minced कह सकते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसने अपनी योजना को दो टुकड़ों में छोटा कर दिया तो आप कहेंगे he minced his plan into two, he minced his plan into two. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने लहसुन कीमा बनाया या लहसुन को छोटा छोटा काटा तो आप कहेंगे he minced the garlic, he minced the garlic. या अगर आप ये कहना चाहें कि निर्देशक ने नाटक को छोटा कर दिया या टुकड़े में बांट दिया तो आप कहेंगे the director minced up the play, the director minced up the play.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।